हेलो दोस्तों, Yatharth Hindi education classes में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य के आधुनिक काव्य से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न, जो कि हिंदी टीजीटी पीजीटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। पहला प्रश्न है, आधुनिकता को अपनी सुरक्षा के लिए अतीत के संबंध से संबंध रखना चाहिए, यह कथन किसका है? आपको इस कथन के बारे में बताना है। कथन है कि आधुनिकता को अपनी सुरक्षा के लिए अतीत से संबंध रखना चाहिए, यह कथन किसके द्वारा किया, कहा गया है? ऑप्शन है G S Fraser, Aufbau, Marx, T S Eliot. Right answer आपको बताना है और इसके लिए जो राइट आंसर होता है वह है option A, G S Fraser. आधुनिकता को अपनी सुरक्षा के लिए अतीत से संबंध रखना चाहिए, यह कथन जी एस फ्रेजर का है। अगला प्रश्न है, आधुनिकता के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा एक सही नहीं है? आधुनिकता के संबंध में कोई एक कथन है जो कि सही नहीं है, तो आंसर आपको किसमें देना है? नहीं में। नहीं में आपको आंसर देना है। ऑप्शन है आधुनिकता का मूल आधार मानवतावादी दृष्टि है, आधुनिकता संपूर्ण विकास और प्रगति का केंद्र मानव को मानती है, आधुनिकता सापेक्षिक नहीं होती है, जो इस समय आधुनिक समझा जाता है भविष्य में वही पुरातन हो जाएगा। तो इसमें आपको जो कथन सही नहीं है उसे बताना है और इसके लिए जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है, आधुनिकता सापेक्षित नहीं होती है। यह जो कथन है वह सही नहीं है। इसके अतिरिक्त सारे कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, भारतेंदु युगीन काव्य प्रवृत्तियों में कौन सी एक सही नहीं है? जो भारतेंदु युग है इसकी काव्य प्रवृत्तियां आपको बताई गई हैं और इसमें जो सही नहीं है, नहीं में आंसर देना है, उसको आपको बताना है। ऑप्शन है राष्ट्र प्रेम की भावना, सामाजिक दुर्दशा का वर्णन, हास्य व्यंग्य समस्या पूर्ति, विरह वर्णन। इसमें कौन सा नहीं रहा था? तो इसमें आपको राइट आंसर बताना है और इसके लिए जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी है, सामाजिक दुर्दशा का वर्णन। तो यह इसकी विशेषता नहीं रही है। इसके अतिरिक्त राष्ट्र प्रेम की भावना इसकी विशेषता रही, हास्य व्यंग्य समस्या पूर्ति रही और विरह वर्णन का भी इसमें हमें वर्णन मिलता है इनकी रचनाओं में। अगला प्रश्न है, सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य किसने संभाला? सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य किसने संभाला? ऑप्शन है रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, श्याम सुंदर दास या अज्ञेय। आपको इसके लिए राइट आंसर बताना है और जो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन बी है, हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपको इन कथनों पर विचार करना है और उनके बारे में सही कूट ढूंढना है।
1900 से लेकर 1920 ईस्वी तक का काल हिंदी आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के कृतित्व में से प्रभावित है। यह कालखंड द्विवेदी युग से जाना जाता है। उपरोक्त कथनों में कौन से सही हैं या हैं, है या हैं, या तो आपको कोई एक सही है या फिर दो सही हैं, यह आपको बताना है। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, एक और दो दोनों। तो जो 1900 से 1920 ईस्वी तक का काल रहा वो महावीर प्रसाद द्विवेदी के कृतित्व से प्रभावित रहा और यह कालखंड द्विवेदी युग के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यह नाम किसके नाम से बड़ा था? महावीर प्रसाद द्विवेदी युग के नाम से ही, महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से ही द्विवेदी युग यह नाम पड़ा था। क्वेश्चन इस प्रकार भी कभी बनता है कि द्विवेदी युग किसके नाम से जाना जाता है, तब आपको कंफ्यूज करने के लिए एक ऑप्शन हजारी प्रसाद द्विवेदी के नाम का भी दे दिया जाएगा, जो कि न गलत है, क्योंकि राइट आंसर क्या है, महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से ही इस युग का नाम द्विवेदी युग पड़ा था। अगला प्रश्न है, साकेत के रचनाकार हैं। साकेत किसकी रचना है बताना है। ऑप्शन है मैथिली शरण गुप्त, हजारी प्रसाद द्विवेदी, जयशंकर प्रसाद या इनमें से कोई नहीं। इसके लिए राइट आंसर होता है ऑप्शन ए मैथिली शरण गुप्त। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, रचना प्रिय प्रवास के लेखक का नाम है। जो प्रिय प्रवास के लेखक हैं उनके लेखक का नाम है, प्रिय प्रवास के लेखक का नाम है। ऑप्शन है मैथिली शरण गुप्त, भारतेंदु हरिश्चंद्र, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध और कोई नहीं। राइट आंसर ऑप्शन सी है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम महाकाव्य निम्न में कौन सा माना जाता है? हिंदी का प्रथम महाकाव्य निम्न में कौन सा माना जाता है? इनमें से कौन है जो कि हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, आपको बताना है। और इसके लिए जो राइट आंसर है वह ऑप्शन वह ऑप्शन सी है, प्रिय प्रवास हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, खड़ी बोली का यह महाकाव्य माना जाता है, ठीक है, खड़ी बोली का। अगला प्रश्न है, द्विवेदी युग की मुख्य उपलब्धि क्या है? द्विवेदी युग की मुख्य उपलब्धि क्या रही? खड़ी बोली, ब्रज भाषा, श्रृंगारिकता या प्रकृति चित्रण। मीन्स की कौन सी चीज़ का सबसे प्रमुखता में यहाँ पर, यहाँ से कौन सी चीज़ ऐसी थी कि खड़ी बोली का विकास हुआ था, श्रृंगारिकता का हुआ था, ब्रजभाषा का हुआ था, प्रकृति चित्रण का हुआ था, यह आपको बताना है। और इसके लिए जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए है, खड़ी, ऑप्शन ए है खड़ी बोली। द्विवेदी युग की उपलब्धि क्या रही? खड़ी बोली। खड़ी बोली का यहाँ पर पूर्ण रूप से विकास हुआ, अधिकतर यूज हुआ। अगला प्रश्न है, प्रिय प्रवास एवं साकेत महाकाव्यों की रचना किस भाषा में हुई है? आपको प्रिय प्रवास और साकेत महाकाव्य की भाषा बतानी है कि कौन सी भाषा थी। ऑप्शन है ब्रजभाषा, खड़ी बोली, अवधि या उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर आपको बताना है कि इसके लिए राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, खड़ी बोली। प्रिय प्रवास और जो साकेत महाकाव्य है इनकी भाषा खड़ी बोली है। अगला प्रश्न है, रस कलश किसकी रचना है? ऑप्शन है अयोध्या सिंह उपाध्याय, डॉक्टर श्याम सुंदर दास, जयशंकर प्रसाद या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर ऑप्शन ए है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध इसके लेखक हैं। अगला प्रश्न है, भारत भारती रचना भारत भारती के संदर्भ में किस विद्वान ने यह बात कही है कि इसकी लोकप्रियता खड़ी बोली की विजय पताका सिद्ध हुई? जो रचना है भारत भारती, यह रचना है मैथिली शरण गुप्त की रचना। इस रचना के संदर्भ में इनमें से किस विद्वान ने यह कहा है कि इसकी लोकप्रियता खड़ी बोली की विजय पताका सिद्ध हुई? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए डॉक्टर नगेंद्र। यह कथन किसका है? डॉक्टर नगेंद्र का कथन है कि इसकी लोकप्रियता खड़ी बोली की विजय पताका सिद्ध हुई। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपको कथन दे दिए गए हैं और इनमें से सही और गलत आपको बताना है कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है, प्रिय प्रवास खड़ी बोली में लिखा गया हिंदी का पहला महाकाव्य है। प्रिय प्रवास हरिऔध जी का काव्य है। इसके रचनाकार अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध है। तो राइट आंसर आपको बताना है, इसके लिए राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, ए और बी दोनों, पहला और दूसरा दोनों ही इसमें सही है, क्योंकि खड़ी बोली का पहला महाकाव्य कौन सा है? प्रिय प्रवास है और इसके रचनाकार अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी हैं। अगला प्रश्न है, प्रिय प्रवास ग्रंथ के कथानक के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? जो प्रिय प्रवास का कथानक है उसके संदर्भ में कोई एक कथन है जो कि गलत है। ऑप्शन में है, प्रिय प्रवास का कथन कथानक प्रिय प्रवास का कथानक श्री कृष्ण के मथुरा गमन के वृत्तांत पर आधारित है। यह कुल सत्रह सर्गों में विभक्त है। श्री कृष्ण को इसमें भगवान माना गया है। इसके रचनाकार हरिऔध जी हैं। जो गलत है वह आपको बताना है कि इसमें से कौन सा है जो कि गलत है। और इसके लिए राइट आंसर होता है ऑप्शन सी, श्री कृष्ण को इसमें भगवान माना गया है, यह गलत कथन है। इसके अतिरिक्त प्रिय प्रवास का कथानक कृष्ण के मथुरा गमन के वृत्तांत पर आधारित है, यह बिल्कुल सही है। कुल सत्रह सर्गों में विभक्त है, यह भी सही है। रचनाकार हरिऔध जी हैं, यह भी सही है। अगला प्रश्न है, प्रिय प्रवास के किस सर्ग में हरिऔध जी ने विश्व प्रेम को व्यक्तिगत प्रेम की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण माना है? तो प्रिय प्रवास के किस सर्ग में हरिऔध जी ने विश्व प्रेम को विश्व प्रेम को व्यक्तिगत प्रेम की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण माना है, यह आपको बताना है। उस सर्ग का नाम बताना है। ऑप्शन है पाँचवें में, ग्यारहवें में, तेरहवें में या सत्रह में। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है सत्रहवें सर्ग में। राइट आंसर ऑप्शन डी है सत्रहवें सर्ग में उन्होंने विश्व प्रेम को व्यक्तिगत प्रेम से अधिक महत्व दिया है। अगला प्रश्न है, किस सर्ग में गोपी संवाद उद्धव संवाद की चर्चा है? आपको बताना है कि इसके किस सर्ग में गोपी और उद्धव के संवाद की चर्चा हमें मिलती है। पांचवें सर्ग में, छठे सर्ग में, तेरहवें सर्ग में या फिर चौदहवें सर्ग में। प्रिय प्रिय प्रवास के किस सर्ग में गोपी और उद्धव के संवाद की चर्चा मिलती है, बताना है गोपी उद्धव संवाद। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है छठे सर्ग में, जो इसका छठा सर्ग है वह हमें गोपी उद्धव संवाद के बारे में बताता है। अगला प्रश्न है, प्रिय प्रवास मूलतः किस रस से संबंधित ग्रंथ है? प्रिय प्रवास मूलतः किस रस से संबंधित, प्रिय प्रवास में कौन सा रस महत्वपूर्ण है आपको बताना है। प्रिय प्रवास में जो रस है, संयोग रस है, वियोग रस है, हास्य रस है या फिर वीर रस है। इसके लिए राइट आंसर है प्रिय प्रवास में ऑप्शन बी वियोग रस। जैसे कि नाम से ही स्पष्ट होता है प्रिय प्रवास, जो प्रिय है उसका प्रवास हो गया है, यानी कि वो कहीं और चला गया है, तो उसके ये किस पर आधारित है? वियोग श्रृंगार पर, क्योंकि ये इनकी कथा वस्तु क्या है? श्री कृष्ण के श्री कृष्ण के गमन पर आधारित है, जब वो गोपियों को छोड़कर मथुरा जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, द्विवेदी युग के सर्वश्रेष्ठ कवि मैथिली शरण गुप्त हैं, इन्हें राष्ट्रकवि कहा जाता है। और उपरोक्त में से कौन सा सही है बताना है आपको। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी होता है, पहला और दूसरा। द्विवेदी युग के सर्वश्रेष्ठ कवियों में मैथिली शरण गुप्त जी का नाम आता है और जो इन्हें कहा जाता है राष्ट्रकवि भी कहा जाता है। और इन्हें राष्ट्रकवि किसने कहा? गांधी जी ने। ठीक है, मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रकवि की संज्ञा किसने दी है? गांधी जी ने दी है। अगला प्रश्न है, द्वापर रचना के रचनाकार का नाम है। जो द्वापर रचना है इसके रचनाकार का नाम आपको बताना है। ऑप्शन है मैथिली शरण गुप्त, जयशंकर प्रसाद, हरिऔध, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर ऑप्शन ए है, मैथिली शरण गुप्त की यह रचना है द्वापर। अगला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। एक और रचनाएं हैं, दूसरी ओर उसके रचनाकार हैं, आपको सुमेल करना है कौन सा किसके साथ मेल करता है। ऑप्शन में है साकेत, मैथिली शरण गुप्त की रचना है, आंसू जयशंकर प्रसाद की रचना है, प्रिय प्रवास हरिऔध की रचना है और रामचंद्रिका केशवदास की रचना है। अगला प्रश्न है, मैथिली शरण गुप्त की रचनाओं का कालक्रम है। कालक्रम के अनुसार मैथिली शरण गुप्त की रचनाएं लगानी है, तो इसके लिए हम सीधे सीधे राइट आंसर देख लेते हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है, रंग में भंग, फिर उसके बाद आती है पंचवटी, फिर आती है साकेत और उसके बाद आता है विष्णु प्रिया। अगला प्रश्न है, साकेत का प्रकाशन वर्ष है। अब आपको साकेत का प्रकाशन वर्ष बताना है कि साकेत का प्रकाशन किस वर्ष में हुआ है।
साकेत का प्रकाशन 1930 में 1931, 1932 या फिर 1933। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है 1932। साकेत का प्रकाशन वर्ष 1932 है। अगला प्रश्न है, साकेत के संदर्भ में कौन सा एक सही नहीं है? साकेत के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है, जो कथन गलत है उसके बारे में बताना है। आपको बताना है गलत कथन, कोई तीन सही हैं और एक गलत है। पहला है, यह कुल बारह सर्गों में विभक्त है, यह नायिका प्रधान महाकाव्य है, मैथिली शरण गुप्त जी ने लिखा है और इसके केंद्र बिंदु में राम है। आपको गलत कथन बताना है, तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी होता है, इसके केंद्र बिंदु में राम है। यह गलत है क्योंकि इसके केंद्र बिंदु में राम नहीं है, इसमें कुल बारह सर्ग हैं, नायिका प्रधान काव्य भी है, मैथिली शरण गुप्त ने लिखा है, यह भी सही है। इसके केंद्र इसके जो केंद्र में आती हैं वह उर्मिला आती है, जो कि लक्ष्मण जी की पत्नी है उर्मिला, और आती हैं कैकई। कैकई और उर्मिला के आधार पर ही यह ग्रंथ लिखा गया है, ठीक है, कैकई और उर्मिला। तो उर्मिला इसमें केंद्र बिंदु है, इसके अतिरिक्त कैकई का भी हमें इसमें वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न है, साकेत के किस सर्ग में नायिका उर्मिला की विरह वेदना का वर्णन है? आपको बताना है कि कौन सा सर्ग है जिसमें नायिका, नायिका कौन है, उर्मिला है, इसकी विरह वेदना का वर्णन मिलता है। ऑप्शन है सर्ग आठ में, सर्ग सात में, सर्ग आठ और नौ में या फिर सर्ग दस में। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, सर्ग आठ और नौ में कि उर्मिला के विरह का वर्णन है। और जो केकई का दुख है वह कौन से, कैकई, जो कैकई का दुख है वह नवे सर्ग में दिखाया गया है, ठीक है, जबकि आठवें और नौवें में दोनों में उर्मिला का भी वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न है, साकेत की भाषा है, साकेत की भाषा बतानी है, खड़ी बोली है, ब्रजभाषा है, अवधी है, इनमें से कोई नहीं। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है, खड़ी बोली, जो साकेत की भाषा है वह खड़ी बोली है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, साकेत के प्रथम सर्ग में किसका संवाद है? आपको बताना है कि जो साकेत का प्रथम सर्ग है उसमें किसका संवाद हमें मिलता है। ऑप्शन है उर्मिला, लक्ष्मण, राम या फिर सीता। इसके लिए राइट आंसर होता है ऑप्शन बी लक्ष्मण। साकेत के प्रथम सर्ग में, अच्छा ये तो गलत हो गया क्वेश्चन। हाँ, साकेत के क्वेश्चन है कि साकेत के केंद्र में, साकेत के केंद्र में किस पात्र की कथा वस्तु है। ट्वेंटी सेवन का क्वेश्चन जो है वह है साकेत के, साकेत के किस के केंद्र में, केंद्र में किस पात्र की कथा वस्तु है। तो साकेत के केंद्र में जो कथा वस्तु है पात्र आता है लक्ष्मण आता है, क्योंकि ये नायिका प्रधान ग्रंथ है, इसमें नायिका के विरह का वर्णन और लक्ष्मण का वर्णन हमें मिलता है। अगला प्रश्न है, साकेत के प्रथम सर्ग में किसका संवाद है? अब साकेत के प्रथम सर्ग में बताना है किसका संवाद है। राम लक्ष्मण का है, राम सीता का है, लक्ष्मण उर्मिला का है या इनमें से कोई नहीं? तो इसके लिए राइट आंसर होता है ऑप्शन बी, लक्ष्मण और उर्मिला। जो साकेत का प्रथम सर्ग है उसमें लक्ष्मण और उर्मिला के संवाद का वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न है, साकेत के किस सर्ग में उर्मिला की विरहदशा का वर्णन है? साकेत का कौन सा सर्ग है जिसमें कि उर्मिला की विरहदशा का वर्णन है? नव सातवें में, आठवें में, नौवें में या फिर दसवें में? इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, नवे सर्ग में, नवे सर्ग में उसकी विरह दशा का वर्णन है। अगला प्रश्न है, मैथिली शरण गुप्त जी को, मैथिली शरण गुप्त जी को राष्ट्रकवि की उपाधि से किसने विभूषित किया? आपको बताना है कि मैथिली शरण गुप्त जी को राष्ट्रकवि उपाधि किसने दी। ऑप्शन है महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू या Gurudev Rabindranath Tagore. Right answer option A है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी ने मैथिली शरण गुप्त जी को राष्ट्रकवि की उपाधि दी। इसी के साथ ये क्लास हमारी यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली क्लास में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपनी तैयारी को जारी रखिए। सफलता अवश्य एक दिन मिलेगी। धन्यवाद।